रोमियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पत्री अध्याए एक पत्री अध्यादा की आत्मा के भाव से मरेहु में से जी उठने के कारण सामर्थ के साथ परमेश्वर का पुत्र ठहरा है जिसके द्वारा हमें अनुग्रह और प्रेरिताई मिली कि उसके नाम के कारण सब जातियों के लोग विश्वास करके उसकी माने जिन में से तुम भी यिश्व मसी के होने के लिए बुलाए गए हो उन सब के नाम जो रोम में परमेश्वर के प्यारे हैं और पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु यिश्व मसी की ओर से तुम्हें अनुग्रह और शान्ती मिलती रहे पहले मैं तुम सब के लिए इश्य मसी के द्वारा अपने पर्मेशर का धन्यवात करता हूँ, कि तुम्हारे विश्वास की चर्चा सारे जगत में हो रही है। पर्मेशर, जिसकी सिवा मैं अपनी आत्मा से उसके पुत्र के सुसमचार के विश्य में करता हूँ, वही मेरा गवाह है, कि मैं तुम्हें किस प्रकार लगातार स्मरन करता रहता हूँ, और नित्य अपनी प्राथनाओं में बिंती करता हूँ, कि किसी रीती से अब भी तुम अर्थात यह है कि मैं तुम्हारे बीच में होकर तुम्हारे साथ उस विश्वास के द्वारा जो मुझ में और तुम में है शांती पाऊं। और निर्बुद्धियों का करजदार हूँ, सो मैं तुम्हें भी जो रोम में रहते हो सुसमचार सुनाने को भरसक तयार हूँ, क्योंकि मैं सुसमचार से नहीं लजाता, इसलिए कि वे हर एक विश्वास करने वाले के लिए पहले तो यहूदी, फिर युनानी के लिए उध् निमित परमेश्वर की सामर्त है, क्योंकि उसमें परमेश्वर की धर्मिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए परगट होती है, जैसा लिखा है कि विश्वास से धर्मी जन जीवित रहेगा। परमेश्वर का क्रोत तो उन लोगों की सब अभक्ती और अधर्म पर स्वर्ग से प्रगट होता है, जो सत्य को अधर्म से दबाए रखते हैं, इसलिए कि परमेश्वर के विश्य का ज्ञान उनके मनों में प्रगट है, क्योंकि परमेश्वर ने उन पर प्रगट किया है, क्य यहां तक कि वे निरुत्तर हैं। इस कारण की परमेश्वर को जानने पर भी उन्होंने परमेश्वर की योग बढ़ाई और धन्यवाद न किया। परंतु व्यर्थ विचार करने लगे। यहां तक कि उनका निर्बुध्धी मन अंधेरा हो गया। वे अपने आपको बुध् परमेश्वर ने उनके मन की अभिलाशों के अनुसार अशुधता के लिए छोड़ दिया कि वे आपस में अपने शरीरों का अनादर करें। क्योंकि उन्होंने परमेश्वर की सच्चाई को बदल कर जूट बना डाला और स्रश्टी की उपासना और सेवा की न कि उस रजनह की जो सधा धन्य है. आमीन. इसलिए परमेश्वर ने उन्हें नीच कामनाओं के वश में छोड़ दिया. यहां तक कि उनकी स्त्रियों ने भी स्वाभाविक विभार को उस से जो स्भाव के विरुध है बदल डाला. वैसे ही पुरुष भी स्त्रियों के साथ स्वाभाविक विभार छोड़ कर आपस में कामातुर होकर जलने लगे और पुरुषों ने पुरुषों के साथ निरलज्य काम करके अपने भ्रम का ठीक फल पाया. और जब उन्होंने परमेश्वर को पहिचानना न चाहा, इसलिए परमेश्वर ने भी उन्हें उनके निकम्मे मन पर छो और छल और ईवशा से भरपूर हो गए, और चुगल खोर, बदनाम करने वाले, परमेश्वर के देखने में घ्रनित, औरों का अनादा करने वाले, अभिमानी, दींग मार, बुरी-बुरी बातों के बनाने वाले, माता-पिता की आग्या न मानने वाले, निर्बुधी, वि यह विधी जानते हैं, कि ऐसे-ऐसे काम करने वाले, मृत्यु के दंड के योग्य हैं, तो भी न केवल आप ही ऐसे काम करते हैं, वरन करने वालों से प्रसन्य भी होते हैं। रोमियों के नाम, पौलुस प्रेवित की पत्री, दूसरा अध्याए। और हे मनुष, तू जो ऐसे-ऐसे काम करने वालों पर दोश लगाता है, और आप वे ही काम करता है, क्या यह समझता है, कि तू परमेश्वर की दंड की आग्या से बच जाएगा, क्या तू उसकी क्रपा और सहन शीलता, और धीरज रूपी धन को तुछ जानता है, और क्या यह नहीं समझता कि परमेश्वर की क्रपा तुझे मन फिराव को सिखाती है, पर अपनी कठोरता और हठीले मन के अनुसार उसके क्रोध के दिन के लिए, जिसमें परमेश्वर का सच्चा न्याय प्रगट होगा, अपने निमित क्रोध कमा रहा है, वे हर एक को उसके कामों क अनुसार बदला देगा, जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमर्ता की खोज में हैं, उन्हें वे अनंत जीवन देगा, पर जो विवादी हैं और सत्ति को नहीं मानते, वरन अधर्म को मानते हैं, उन पर क्रोध और कोप पड़ेगा, और कलेश और संकट हर ए को मिलेगा, जो भला करता है, पहले यहूदी को, फिर युनानी को, क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता, इसलिए कि जिन्होंने बिना व्यवस्था पाए पाप किया, वे बिना व्यवस्था के नाश भी होंगे, और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया, क्योंकि परमेश्वर की यहां व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं, पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठराये जाएंगे। फिर जब अन्यजाती लोग जिनके पास व्यवस्था नहीं, सुभाव ही से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं, तो व्यवस्था उनके पास न होने पर भी वे अपने लिए आप ही विवस्था हैं। वे विवस्था की बातें अपने अपने हिर्दियों में लिखी वी दिखाते हैं और उनके विवेक भी गवाही देते हैं और उनकी चिंताएं परस पर दोश लगाती या उन्हें निर्दोश ठहराती हैं। जिस विवस्था पर भरोसा रखता है और परमेशर के विश्य में घमंड करता है और उसकी इच्छा जानता और विवस्था की शिक्षा पाकर उत्तम उत्तम बातों को प्रिय जानता है और अपने पर भरोसा रखता है कि मैं अंधों का अगवा और अंधकार में पड़े हुऊं की जोती और बुद्धिहिनों का सिखाने वाला और बालकों का उपदेशक हूँ और ज्ञान और सत्ति का नमूना जो व्यवस्था में है मुझे मिला है। सो क्या तू जो औरों को सिखाता है अपने आपको नहीं सिखाता? क्या तू जो चोरी न करने का उपदेश देता है आप ही चोरी करता है? तू जो कहता है व्यविचार न करना क्या आप ही व्यविचार करता है? तू जो मूर्तों से घ्रणा करता है क्या आप ही मंदिरों को तू जो व्यवस्था के विश्य में घमन करता है, क्या व्यवस्था न मानकर परमेश्वर का अनादर करता है? क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है, जैसा लिखा भी है. यदि तू व्यवस्था पर चले, तो खतने से लाब तो है, परंतु यदि तू व्यवस्था को न माने, तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठैरा। जो लेख पाने और खतना किये जाने पर भी व्यवस्था को माना नहीं करता है, दोशी न ठहराएगा, क्योंकि वह यहुदी नहीं, जो प्रगट में यहुदी है, और न वह खतना है, जो प्रगट में है, और देह में है, पर यहुदी वही है, जो मन में है, और खतना वही है, जो हिर्दय का और आत्मा में है न की लेख का ऐसे की प्रशंसा मनुश्यों की ओर से नहीं परंतु परमेश्वर की ओर से होती है। ज्श्वास घाती होने से परमेश्वर की सच्चाई व्यर्थ ठहरेगी। कदापी नहीं। बरन परमेश्वर सच्चा और हर एक मनुश जूटा ठहरे। जैसा लिखा है कि जिस से तू अपनी बातों में धर्मी ठहरे और न्याय करते समय तू जै पाए। सो यदि हमारा अधर परमेश्वर की धार्मिक्ता ठहरा देता है, तो हम क्या कहें? क्या यह है कि परमेश्वर जो क्रोध करता है अन्याई है? यह तो मैं मनुश की रीती पर घहता हूँ, कदापी नहीं। नहीं तो परमेश्वर क्यों कर जगत का न्याय करेगा? यदि मेरे जूट के कारण परम जब हम पर यही दोश लगाया भी जाता है, और कितने कहते हैं कि इनका यही कहना है, परन्तु ऐसों का दोशी ठैराना ठीक है, तो फिर क्या हुआ, क्या हम उनसे अच्छे हैं? कभी नहीं क्योंकि हम यहूदियों और युनानियों दोनों पर यह दोश लगा चुके हैं कि वे सब के सब पाप के वश में हैं। जीभों से चल किया है। उनके होटों में सापों का विश है और उनका मुह श्राप और कड़वाहट से भरा है। उनके पाउं लोहु बहाने को फुर्तीले हैं। उनके मारगों में नाश और कलेश है। उन्होंने कुशल का मारग नहीं जाना। उनकी आँखों के सामने परमे कि हर एक मुह बंद किया जाए और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योगे ठहरे। क्योंकि विवस्था के कामों से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठहरेगा। इसलिए कि विवस्था के द्वारा पाप की पहचान होती है। पर अब बिना विवस्था और भविश्द्वक्ता देते हैं। अर्थात परमेश्वर की वह धर्मिक्ता जो ईश्य मसी पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए है क्योंकि कुछ भेद नहीं। इसलिए कि सब ने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित हैं। परंतु उसक अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी यिश्यु में हैं सेत मेत धर्मी ठराये जाते हैं। उसे परमेश्वर ने उसके लोहु के कारण एक ऐसा प्रायश्चित ठराया जो विश्वास करने से कारेकारी होता है कि जो पाप पहले किये गए और जिनकी परमेश्वर अनकानी की उनके विश्य में वह अपनी धर्मिक्ता प्रगट करे वरन इसी समय उसकी धर्मिक्ता प्रगट हो कि जिस से वह आप ही धर्मी ठहरे और जो इश्यु पर विश्वास करे उसका भी धर्मी ठहराने वाला हो तो घमंड करना कहां रहा उसकी तो जगह ही नहीं कौन इसलिए हम इस परिणाम पर पहुचते हैं कि मनुष्य विवस्था के कामों के बिना विश्वास के द्वारा धर्मी ठहरता है। क्या परमेश्वर केवल यहुदियों ही का है? क्या अन्यजातियों का नहीं? हाँ, अन्यजातियों का भी है. क्योंकि एक ही परमेश्वर है जो खतना वालों को विश्वास से और खतना रहितों को भी विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराएगा. तो क्या हम विवस्था को वि प्रेवित की पत्री, चौथा अध्याए परंतु हक समझा जाता है, परंतु जो काम नहीं करता, बरन भक्तिहीन के धर्मी ठहराने वाले पर विश्वास करता है, उसका विश्वास उसके लिए धर्मिक्ता गिना जाता है, जिसे परमेश्वर बिना कर्मों के धर्मी ठहराता है, उसे दाउद भी धन्य कहता है, कि धन् और जिनके पाप धापे गए, धन्य है वह मनुष्य, जिससे परमेश्वर पापी न ठहराए। तो यह धन्य कहना क्या खतना वालों ही के लिए है या खतना रहितों के लिए भी। हम यह कहते हैं कि इबराहिम के लिए उसका विश्वास धार्मिक्ता गिना गया, तो वह क्यों कर गिना गया, खतने की दशा में या बिना खतने की दशा में, खतने की दशा में नहीं, परन्तु बिना खतने की दशा में, और उसने खतने का चिन्न पाया कि उस विश्वास की ध भर्मिक्ता पर छाप हो जाए, जो उसने बिना खतने की दशा में रखा था, जिससे वह उन सब का पिता ठहरे, जो बिना खतने की दशा में विश्वास करते हैं, और की वे भी धर्मी ठहरें। और उन खतना किये हूँ का पिता हो, जो ना केवल खतना किये हूए हैं, परंतु हमारे पिता इब्राहिम के उस विश्वास की लीक पर भी चलते हैं, जो उसने बिन खतने की दशा में किया था। क्योंकि यह प्रतिग्या कि वे जगत का वारिस होगा, ना इब्राहिम को, ना उसके वंश को विवस्था के द्वारा दी गई थी, परंतु विश्वास की धर्मिक्ता के द्वारा मिली। क्योंकि यदि विवस्था वारिस हैं, तो विश्वास, वियर्थ और प्रतिग्या निश्फल ठहरी। विवस्था तो क्रोध उप जाती है, और जहां विवस्था नहीं, वहां उसका टालना भी नहीं। इसी कारण, वह विश्वास के द्वारा मिलती है, कि अनुग्रह की रीती पर हो, कि प्रतिग्या सब वन्ष के लिए द्रण हो, न कि केवल उसके लिए जो विवस्था वाला है, बरन उनके लिए भी जो इब्राहीम के समान विश्वास वाले हैं, वही तो हम सब का पिता कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है। उस परमेश्वर के सामने, जिस पर उसने विश्वास किया, और जो मरे हुऊं को जिलाता है, और जो बातें हैं ही नहीं, उनका नाम ऐसा लेता है, कि मानों वे हैं, उसने निराशा में भी आशा रखकर विश्वा किया, इसलिए कि उस वचन के अनुसार कि तेरा वंश ऐसा होगा, वह बहुत सी जातियों का पिता हो, और वह जो एक सो वर्ष का था, अपने मरे हुए से शरीर, और सारा के गर्भ की मरी हुई किसी दशा जानकर भी विश्वास में निर्बल न हुआ, और ना अविश्वास होकर परमेश्वर की प्रतिग्या पर संधे किया, पर विश्वास में द्रण होकर परमेश्वर की महिमा की, और निश्चय जाना कि जिस बात की उसने प्रतिग्या किये है, वह उसे पूरी करने को भी सामरती है, इस कारण यह उसके लिए धर्मिक्ता गिना गया, और यह अठात हमारे लिए जो उस पर विश्वास करते हैं, जिसने हमारे प्रभु ईश्यू को मरे हुँँ में से जिलाया, वे हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया, और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया। रोमियों के नाम पौलुस प्रेवित की पत्री पाँचवा अध्याय सो जब हम विश्वास से धर्मी ठहरे, तो अपने प्रभु ईश्यू मसी के द्वारा परमेश्वर के साथ मेल रखें, जिसके द्वारा विश्वास के कारण उस अनुग्रह तक, जिसमें हम बने हैं, हमारी पहुच भी हुई, और परमेश्वर की महिमा की आश्या पर करें, यही जानकर कि क्लेश से धीरज, और धीरज से खरा निकलना, और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है, और आशा से लज्जा नहीं होती, क्योंकि पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है, उसके द्वारा परमेश्वर का प्रेम हमारे मन में डाला गया है, क्योंकि ज ठीक समय पर भक्ति हीनों के लिए मरा, किसी धर्मी जन के लिए कोई मरे, यह तो दुरलब है, परंतु क्या जाने, किसी भले मनुष के लिए कोई मरने का भी हियाओ करें, परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रिती से प्रगट करता है, कि जब हम पापी ही थे, तभी मसी हमारे लिए मरा, सो जब कि हम अब उसके लोहू के कारण धर्मी ठहरे, तो उसके द्वारा क्रोट से क्यों न बचेंगे, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसके पुत्र की मृत्यू के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, फिर मेल हो जाने पर उसके जीवन के कारण हम उद्धार क्यों न पाएंगे, और केवल यही नहीं, परंतु हम अपने प्रभुईश मसी के द्वारा, जिसके द्वारा हमारा मेल हुआ है, परमेश्वर के विशे में घमन भी करते हैं, इसलिए जैसा एक मनुष के द्वारा पाप जगत में आया, और पाप के द्वारा मृत्यू आई, और इस रीती से मृत्यू सब मनुष्यों में फैल गई, इसलिए कि सब ने पाप किया, क्योंकि विवस्था के दिये जाने तक पाप जगत में तो था, परंतु जहां विवस्था नहीं, वहां पाप गिना नहीं जाता, तो भी आदम से लेकर मूसा तक, मृत्यू ने उन लोगों पर भी राज किया, जिन्होंने उस आदम के अपराद की नाई, जो उस आने वाले का चिन्ध है, पाप ना किया, पर जैसा अपराद की दशा है, वैसी अनुग्रह के बरदान की नहीं, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराद से ब और जैसा एक मनुष्य के पाप करने का फल हुआ, वैसा ही दान की दशा नहीं, क्योंकि एक ही के कारण दंड की आग्या का फैसला हुआ, परंतु बहुतेरे अपरादों से ऐसा बरदान उत्पन हुआ, कि लोग धर्मी ठहरे, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराद के मृत्यू ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रह और धर्म रूपी बरदान भहुतायत से पाते हैं, वे एक मनुष्य के अर्थात इश्य मसी के द्वारा अवश्य ही आनंत जीवन में राज्य करेंगे। इसलिए जैसा एक अपराद सब मनुष्यों के लिए दंड की आग्या का कारण हुआ, वैसा ही एक धर्म का काम भी सब मनुष्यों के लिए जीवन के निमित धर्मी ठहराये जाने का कारण हुआ। क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आग्या न मानने से बहुत लोग पापी ठहरे, वैसे ही एक मनुष्य के आग्या मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरेंगे। और व्यवस्था बीच में आ गई कि अपराध बहुत हो, परंतु जहाँ पाप बहुत हुआ, वहाँ अनुग्रह उससे भी कहीं अधिक हुआ, कि जैसा पाप ने मृत्यु फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभुईश्य मसीह के द्वारा अनुग्रह भी अनन या हम पाप करते रहें कि अनुग्रह भहुत हो, कदापी नहीं, हम जब पाप के लिए मर गए तो फिर आगे को उसमें क्योंकर जीवन बिताएं, क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह इश्य का बप्तिस्मा लिया, तो उसके मृत्यु का बप्तिस्मा लिया, सो उ नए जीवन कीसी चाल चलें, क्योंकि यदि हम उसकी मृत्यु की समानता में उसके साथ जुट गए हैं, तो निश्चे उसके जी उठने की समानता में भी जुट जाएंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा पुराना मनुशत्व उसके साथ क्रूस पर चड़ाया गया, ताकि पाप का शरीर व्यर्थ हो जाए, ताकि हम आगे को पाप के दास्त्व में न रहें, क्योंकि जो मर गया, वह पाप से छुट कर धर्मी ठहरा, सो यदि हम मसी के साथ मर गए, तो हमारा विश्वास यह है, कि उसके साथ जिएंगे भी, क्योंकि यह जानते हैं, कि मसी मरे में से जी उठकर फिर मरने का नहीं, उस पर फिर मृत्यू की प्रभुता नहीं होने की, क्योंकि वह जो मर गया, तो पाप के लिए एक ही बार मर गया, परंतु जो जीवित है, तो परमेश्वर के लिए जीवित है, ऐसे ही तुम भी अपने आपको पाप के लिए तो मरा, प और ना अपने अंगों को अधर्म के हत्यार होने के लिए पाप को सौपो, पर अपने आपको मरे हुँ में से जी उठा हुआ जानकर परमेश्वर को सौपो, और अपने अंगों को धर्म के हत्यार होने के लिए परमेश्वर को सौपो, और तुम पर पाप की प्रभुता न क्योंकि तुम व्यवस्था के आधिन नहीं, बरन अनुग्रह के आधिन हो, तो क्या हुआ, क्या हम इसलिए पाप करें कि हम व्यवस्था के आधिन नहीं, बरन अनुग्रह के आधिन हैं, कदापी नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी आग्या मानने के लिए तुम अपने आपको दासों की नाई सौंप देते हो, उसी के दासों, और जिसकी मानते हो, चाहे पाप के, जिसका अंत मिर्त्यु है, चाहे आग्या मानने के, जिसका अंत धार्मिकता है, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो, कि तुम जो पाप के दास थे, तो भी मन से उस उबदेश के मानने वाले हो गए जिसके साचे में धाले गए थे और पाप से छुड़ाए जाकर धर्म के दास हो गए। मैं तुम्हारी शारिरिक दुरबलता के कारण मनश्यों की रीती पर कहता हूँ, जैसे तुमने अपने अंगों को कुकर्म के लिए अशुधता और कुकर्म के दास करके सौपा था, वैसे ही अब अपने अंगों को पवित्रता के लिए धर्म के दास करके सौप दो। जब तुम पाप के दास थे, तो धर्म की ओर से स्वतंत्र थे, सो जिन बातों से अब तुम लज्जित होते हो, उनसे उस समय तुम क्या फल पाते थे? क्योंकि उनका अंत तो मृत्यु है, परंतु अब पाप से स्वतंत्र होकर और परमेश्वर के दास बनकर तुमको फल मिला जिस से पवित्रता प्राप्थ होती है और उसका अंत अनंत जीवन है क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है परंतु परमेश्वर का बरदान हमारे प्रभु मसी इश्यु में अनंत जीवन है। रोमियों के नाम पौलुस प्रेवित की पत्री सात्वा अध्याए। हे भाईयों क्या तुम नहीं जानते। मैं विवस्था के जानने वालों से कहता हूँ कि जब तक मनुष्य जीवित रहता है तब तक उस पर विवस्था की प्रभुता रहती है। क्योंकि विवाहिता स्त्री विवस्था के अनुसार अपने पती के जीते जी उस से बंधी है। परंतु यदी पती मर जाए तो वह उस विवस्था से छूट गई। तुम भी मसीह की देह के द्वारा विवस्था के लिए मरे हुए बन गए कि उस दूसरे के हो जाओ जो मरे हुँ में से जी उठा ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाएं। क्योंकि जब हम शारिरिक थे तो पापों की अभिलाशाएं जो विवस्था के द्वारा थी मृत्यू का फल उत्पन करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी। परन्तु जिसके बंधन में हम थे उसके लिए मर कर अब विवस्था से ऐसे छूड़ गए कि लेख की पुरानी रीती पर नहीं बरन आत्मा की नई रीती पर सेवा करते हैं। तो हम क्या कहें? क्या विवस्था पाप है? कदापी नहीं। बरन बिना विवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता। विवस्था यदि न कहती कि लालच मत कर तो मैं लालच को न जानता। परन्तु पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा मुझ में सब प्रकार का लालच उत्पन किया, क्योंकि बिना विवस्था पाप मुर्दा है। मैं तो विवस्था बिना पहले जीवित था, परन्तु जब आग्या आई, तो पाप जी गया, और मैं मर गया। और वही आग्या जो जीवन के लिए थी मेरे लिए मृत्यू का कारण ठहरी, क्योंकि पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा मुझे बहकाया, और उसी के द्वारा मुझे मार भी डाला। इसलिए विवस्था पवित्र है और आग्या भी ठीक और अच्छी है। तो क्या वह जो अच्छी थी मेरे लिए मृत्यू ठहरी, कदापी नहीं, परंतु पाप उस अच्छी वस्थू के द्वारा मेरे लिए मृत्यू का उत्पन करने वाला हुआ कि उसका पाप होना प्रगठ हो और आग्या के द्वारा पाप बहुत ही पाप में ठहरे। क्योंकि हम जानते हैं कि वेवस्था तो आत्मिक है, परंतु मैं शारिरिक और पाप के हाथ बिका हुआ हूँ, और जो मैं करता हूँ, उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ, वे नहीं किया करता, परंतु जिस से मुझे घ्रणा आती है, वहीं करता हूँ, और ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं वरन पाप है जो मुझ में बसा हुआ है क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु बास नहीं करती इच्छा तो मुझ में है परन्तु भले काम मुझ से बन नहीं पड़ते क्योंकि जिस तो उसका करने वाला मैं न रहा परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है। मेरे अंगों में हैं। मैं कैसा अभागा मनश्य हूँ। मुझे इस मृत्यू की दे से कौन छुडाएगा। मैं अपने प्रभु ईश्य मसीह के द्वारा परमेश्वर का धन्यवात करता हूँ। निदान मैं आप बुद्धी से तो परमेश्वर की विवस्था का परंतु शर शरीर के अनुसार नहीं बरन आत्मा के अनुसार चलते हैं क्योंकि जीवन की आत्मा की विवस्था ने मसीह ईश्य में मुझे पाप की और मृत्यू की विवस्था से स्वतंत्र कर दिया। क्योंकि जो काम विवस्था शरीर के कारण दुरबल होकर न कर सकी उसको और पाप के बलदान होने के लिए भेज कर शरीर में पाप पर दंड की आग्या दी। इसलिए कि विवस्था की विधी हम में जो शरीर के अनुसार नहीं बरन आत्मा के अनुसार चलते हैं, पूरी की जाए। क्योंकि शारिरिक व्यक्ति शरीर की बातों पर मन लगाते हैं, प क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि ना तो परमेश्वर की विवस्था क्या दीन है और नहो सकता है, और जो शारिरिक दशा में हैं बे परमेश्वर को प्रसंद नहीं कर सकते, परन्तु जबकि परमेश्वर का आत्मा तुम में बसता ह तो तुम शारिरिक दशा में नहीं, परंतु आत्मिक दशा में हो। यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं, तो वह उसका जन नहीं। और यदि मसीह तुम में हैं, तो देह पाप के कारण मरी हुई है, परंतु आत्मा धर्म के कारण जीवित है। और यदि उसी का आत्मा जिसने ईश्यू को मरे हुँ में से जिलाया तुम में बसा हुआ है तो जिसने मसी को मरे हुँ में से जिलाया वह तुमारी मरनहार देहों को भी अपने आत्मा के द्वारा जो तुम में बसा हुआ है जिलाएगा। सो हे भाईयो, हम शरीर के कर्जदार नहीं, ताकि शरीर के अनुसार दिन काटें, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे, यदि आत्मा से देहे की क्रियाओं को मारोगे, तो जीवित रहोगे, इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चला कर पुकारते हैं, आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है, कि हम परमेश्वर की संतान हैं, और यदि संतान हैं, तो वारिस भी, बरन परमेश्वर के वारिस और मसीह के संगी वारिस हैं, जब कि हम उसके साथ दुख उठाएं, कि उसके साथ महिमा भी पाएं, क्य क्योंकि स्रश्टी बड़ी आशा भरी द्रश्टी से परमेश्वर के पुत्रों के प्रगट होने की बाट जो रही है, क्योंकि स्रश्टी अपनी इक्षा से नहीं, पर आधीन करने वाले की ओर से विर्थता के आधीन इस आशा से की गई, कि स्रश्टी भी आप ही विनाश के दासत्व से छुटकारा पाकर परमेश्वर की संतानों की महिमा की स्वतंतरता प्राप्त करेगी, क्योंकि हम जानते हैं कि सारी स्रष्टी अब तक मिलकर कहरती और पिडाओं में पड़ी तडपती है, और केवल वही नहीं, पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है, आप ह अपने में कहरते हैं, और लेपालक होने की अर्थात अपनी देह के छुटकारे की बाट जोते हैं, आशा के द्वारा तो हमारा उधार हुआ है, परंतो जिस वस्तु की आशा की जाती है, जब वह देखने में आए, तो फिर आशा कहां रही, क्योंकि जिस वस्तु को कोई द हमारी दुरबलता में सहायता करता है, क्योंकि हम नहीं जानते की प्रार्थना किस रीती से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर-भर कर जो बयान से बाहर है, हमारे लिए बिंती करता है, और मनों का जाचने वाला जानता है की आत्मा की मनसा क्या है, क्योंकि वह पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार बिंती करता है और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही कोत्पन करती हैं अर्थात उनहीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाई क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है उन्हें पहले से ठहराया भी है कि उसके पुत्र के स्वरूप में हो ताकि वे बहुत भाईयों में पहलोठा ठहरे। यदि परमेश्वर हमारी और है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है जिसने अपने निजपुत्र को भी न रख छोड़ा परंतु उसे हम सब के लिए दे दिया वे उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों करना देगा। जो मर गया बरन मुर्दों में से जी भी उठा और परमेश्वर की दाहिनी ओर है और हमारे लिए निवेदन भी करता है। कौन हमको मसी के प्रेम से अलग करेगा? क्या क्लेश या संकट या उपद्रव या अकाल या नंगाई या जोखिम या तलवार? जैसा लिखा है कि तेरे लिए हम दिन भर घात किये जाते हैं। हम बद होने वाली भेडों की नाई गिने गए हैं, परन्तु इन सब बातों में हम उसके द्वारा जिसने हम से प्रेम किया है, जैवन से भी बढ़कर हैं। क्योंकि मैं निश्चय जानता हूँ कि ना मृत्यू, ना जीवन, ना स्वर्ग दूत, ना परधानताएं, ना वर्तमान, ना भविश्य, ना सामर्थ, ना उचाई, ना गहराई, और ना कोई और स्रश्टी, हमें परमेश्वर के प्रेम से, जो हमारे प्रभु मसीह नाम, पौलुस प्रेवित की पत्री, नौमा अध्याय, मैं मसीह में सच कहता हूँ, जूट नहीं बोलता, और मेरा विवेक भी पवित्रात्मा में गवाही देता है, कि मुझे बड़ा शोक है, और मेरा मन सदा दुखता रहता है, क्योंकि मैं यहां तक चाहता था, कि अपन पुर्खे भी उन्ही के हैं, और मसी भी शरीर के भाव से उन्ही में से हुआ, जो सब के उपर परम, परमेश्वर, युगानियुग, धन्य हैं, आमीन. परंतु यह नहीं, कि परमेश्वर का वचन टल गया, इसलिए कि जो इसराइल के वंश हैं, वे सब इसराइली नहीं, और ना इबराहिम के वंश होने के कारण सब उसकी संतान ठहरे, परंतु लिखा है, कि इसहाक ही से तेरा वंश कहलाएगा, अर्था शरीर की संतान आउंगा, और सारा के पुत्र होगा, और केवल यहीं नहीं, परंतु जब रिबका भी एक से अर्थात हमारे पिता इसहाक से गर्भवती थी, और अभी तक न तो बालक जन में थे, और न उन्होंने कुछ भला या बुरा किया था, कि उसने कहा, कि जेठा छुटके का दास ह इसलिए कि परमेशर की मंसा, जो उसके चुन लेने के अनुसार है, करमों के कारण नहीं, परंतु बुलाने वाले पर बनी रहे, जैसा लिखा है कि मैंने याकूब से प्रेम किया, परंतु एसो को अप्रिय जाना, सो हम क्या कहें, क्या परमेशर के यहां अन्याय है, कदाप भी नहीं, क्योंकि वे मूसा से कहता है, मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं, उस पर दया करूंगा, और जिस किसी पर क्रपा करना चाहूं, उसी पर क्रपा करूंगा, सो यह न तो चाहने वाले की, न दोडने वाले की, परंतु दया करने वाले परमेशर की बात है, क्योंकि नाम का प्रचार सारी प्रत्वी पर हो, सो वह जिस पर चाहता है, उस पर दया करता है, और जिसे चाहता है, उसे कठोर कर देता है. सो तु मुझ से कहेगा, वह फिर क्यों दोश लगाता है, कौन उसकी इच्छा का सामना करता है, हे मनुश्य, भला तु कौन है, जो परमेश्वर का सामना करता है, क्या गढ़ी हुई वस्तु गढ़ने वाले से कह सकती है, कि तुने मुझे ऐसा क्यों बनाया है, क्या कुमार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही लॉंदे में से एक बर्तन आदर के लिए और दूसरे को अनादर के लिए बनाएं तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है कि परमेश्वर ने अपना क्रोध दिखाने और अपने सामर्थ प्रगट करने की इच्छा से क्रोध के बर्तनों की जो विनाश के लिए तैयार किये गए थे बड़े धीरत से सही और दिया के बर्तनों पर जिने उसने महिमा के लिए पहले से तैयार किया अपने महिमा के धन को प्रगट करने की इच्छा की अर्थात हम पर जिने उसने न केवल यहूदियों में से बरन अन्यजातियों में से भी बुलाया, जैसा वै होशे की पुस्तक में भी कहता है, कि जो मेरी प्रजा न थी, उन्हें मैं अपनी प्रजा कहूंगा, और जो प्रिया न थी, उसे प्रिया कहूंगा, और ऐसा होगा, कि जिस जगह में उनसे यह कहा गया था, कि तुम मेरी प्रजा नहीं हो, उसी जगह वे जीवते परमेश्वर की संतान कहलाएंगे। और यशाया इस्तराइल की विशय में पुकार कर कहता है कि चाहे इस्तराइल की संतानों की गिंती समुद्र के बालू के बराबर हो, तो भी उन में से थोड़े ही बचेंगे, क्योंकि प्रभु अपना वचन प्रत्वी पर तो हम सदोम की नाई हो जाते और अमोरा के सरीखे ठैरते। सो हम क्या कहें? यह कि अन्य जातियों ने जो धर्मिक्ता की खोज नहीं करते थे, धर्मिक्ता प्राप्त की, अर्थात उस धर्मिक्ता को जो विश्वास से है, परंतु इस्राइली, जो धर्म की विवस्ता की खो उन्हों ने उस ठोकर के पत्थर पर ठोकर खाई, जैसा लिखा है, देखो मैं सियोन में एक ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चटान रखता हूँ, और जो उस पर विश्वास करेगा, वह लज्जित न होगा। रोमियों के नाम, पौलुस प्रेवित की पत्री, दस्वा अध्याय हे भाईयों, मेरे मन की अभिलाशा, और उनके लिए परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है, कि वे उध्धार पाएं, क्योंकि मैं उनकी गवाही देता हूँ, कि उनको परमेश्वर के लिए धुन रहती है, परंतु बुद्धिमानी के साथ नहीं, क्योंकि वे परमेश्वर की धार्मिक्ता से अंजान होकर और अपनी धार्मिक्ता स्थापन करने का यत्न करके परमेश्वर की धार्मिक्ता के आधिन न हुए, क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धार्मिक्ता के निमित मसीही विवस्था का अंत है, क्योंकि मू वह यों कहती है कि तू अपने मन में यह नह कहना कि स्वर्ग पर कौन चढ़ेगा अर्थात मसी को उतार लाने के लिए, या गहराओं में कौन उतरेगा अर्थात मसी को मरे हुँ में से जिलाकर उपर लाने के लिए, परंतू क्या कहती है? यह कि वचन तेरे निकट है, तेरे मुह में और तेरे मन में है, यह वही विश्वास का वचन है, जो हम प्रचार करते हैं, कि यदि तु अपने मुह से इश्यू को प्रभू जानकर अंगिकार करे, और अपने मन से विश्वास करे, कि परमेश्वर ने उससे मरे हुँ में सिज तो तू निश्चे उधार पाएगा, क्योंकि धर्मिक्ता के लिए मन से विश्वास किया जाता है, और उधार के लिए मुह से अंगिकार किया जाता है, क्योंकि पवित्र शास्त्र यह कहता है, कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा, वह लज्जित न होगा, यहूदियों और युनानियों में कुछ भेद नहीं, इसलिए कि वे सब का प्रभु है, और अपने सब नाम लेने वालों के लिए उधार है, क्योंकि जो कोई प्रभु का नाम लेगा, वे उधार पाएगा, फिर जिस पर उन्होंने विश्वास नहीं किया, वे उसका नाम क्यों कर लें, और ज जैसा लिखा है कि उनके पाउं क्या ही सुहावने हैं, जो अच्छी बातों का सुसमचार सुनाते हैं, परंतु सब ने उस सुसमचार पर कान न लगाया. ये शाया कहता है कि हे प्रभु किसने हमारे समचार की प्रतीती की है, सुविश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है, परंतु मैं कहता हूं, क्या उन्होंने नहीं सुना? सुना तो सही, क्योंकि लिखा है कि उनके स्वर सारी प्रत्वी पर और उनके वचन जगत की छोर तक पहुच गए हैं। फिर मैं कहता हूँ, क्या इस्राइली नहीं जानते थे? पहले तो मुसा कहता है कि मैं उनके द्वारा जो जाती नहीं, तुम्हारे मन में जलन उप जाऊंगा, मैं एक मूढ जाती के द्वारा तुम्हें रिस्त दिलाऊंगा। हो गया, परंतु इस्राइल के विशे में वह यह कहता है कि मैं सारे दिन अपने हाथ एक आग्या न मानने वाली और विवात करने वाली प्रजा की ओर पसारे रहा। रोमियों के नाम पौलुस प्रेवित की पत्री ग्यारवा अध्याय इसलिए मैं कहता हूँ, क्या परमेश्वर ने अपनी प्रजा को त्याग दिया? कदापी नहीं, मैं भी तो इसराइली हूँ, इब्राहिम के वंश और बिन्यामीन के गोत्र में से हूँ, परमेश्वर ने अपनी उस प्रजा को नहीं त्यागा, जिससे उसने पहले ही से जाना, क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र शास्त्र एलिया की कथा में क्या कहता है कि वह इसराइल की विरोध में परमेश्वर से बिंती करता है, कि हे प्रभु, उन्होंने तेरे भवश्डक्ताओं को घात किया, और तेरी वेदियों को ढढा दिया है, और मैं ही अकेला बच रहा हूँ, और वे मेरे प्राण के भी खोजी हैं, परंतु परमेश्वर से उसे क्या उत्तर मिला, कि मैंने अपने लिए साथ हजार पुर्षों को रख छोड़ा है, जिन्होंने बाल के आगे घुटने नहीं टेके हैं, सो इसी रीती से इस समय भी अनुग्रह से चुने हुए कितने लोग बाकी हैं, यदि यह अनुग्रह से हुआ है, तो फिर करमों से नह नहीं, नहीं तो अनुग्रह, फिर अनुग्रह नहीं रहा, सो परिणाम क्या हुआ, यह है कि इस्तराइली जिसकी खोज में हैं, वह उनको नहीं मिला, परंतु चुने हुएं को मिला, और शेश लोग कठोर किये गए हैं, जैसा लिखा है कि परमेश्वर ने उन्हें आज के भोजन उनकी लिए जाल और फंदा और ठोकर और दंड का कारण हो जाए, उनकी आँखों पर अंधेरा चा जाए, ताकि न देखें, और तु सदा उनकी पीठ को जुकाए रख, सो मैं कहता हूँ, क्या उन्होंने इसलिए ठोकर खाई कि गिरपने, कलापी नहीं, परंतु उ अन्यजातियों को उधार मिला कि उन्हें जलन हो, सो यदि उनका गिरना जगत के लिए धन और उनकी घटी अन्यजातियों के लिए संपत्ती का कारण हुआ, तो उनकी भरपूरी से कितना न होगा, मैं तुम अन्यजातियों से यह बातें कहता हूँ, जबकि मैं अन्यजाति कराओं क्योंकि जब की उनका त्याग दिया जाना जगत के मिलाप का कारण हुआ तो क्या उनका ग्रहन किया जाना मरे हुऊ में से जी उठने के बराबर ना होगा। नाई का भागी हुआ है तो डालियों पर घमन न करना और यदि तु घमन करे तो जान रख कि तु जड़ को नहीं परंतु जड़ तुझे संभालती है। फिर तु कहेगा डालियां इसले तोड़ी गई कि मैं साटा जाऊं। भला वे तो अविश्वास के कारण तोड़ी गई परंतु तु विश्वास से बना रहता है। इसलिए अभिमानी ना हो परंतु भैकर। क्योंकि जब परमेश्वर ने स्वाभाविक डालियां न छोड़ी तो तुझे भी न छोड़ेगा। इसलिए परमेश्वर की क्रपा और कड़ाई को देख। जो गिर गए उन पर पर क्रपा। यदि तू उसमें बना रहे नहीं तो तू भी काट डाला जाएगा। और वे भी यदि अविश्वास में न रहे तो साटे जाएंगे। क्योंकि तू परमेशर उन्हें फिर साट सकता है। क्योंकि यदि तू उस जलपाई से जो स्वभाव से जंगली है काटा गया और सुभाव के वुरुद अच्छी जल्पाई में साटा गया, तो ये जो स्वाभाविक डालियां हैं, अपने ही जल्पाई में साटे क्यों न जाएंगे? हे भाईयो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आपको बुद्धिमान समझ लो, इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेट से अंजान रहो, कि जब तक अन्य जातियां पूरी रीती से प्रवेश न कर लें, तब तक इस्रायल का एक भाग ऐसा ही कठोर रहेगा, और इस रीती से सारा इस्रायल उधार पाएगा, जैसा लिखा है कि छुडाने वाला सियोन से आएगा, और अभगती को याकुब से दूर करेगा, और उनके साथ मेरी यही वाचा होगी, जब कि मैं उनके पापों को दूर कर दूंगा, वे सुसमचार के भाव से तो तुम्हारे बैरी हैं, परमेश्वर अपने बरदानों से और बुलाहट से कभी पीछे नहीं हटता, क्योंकि जैसे तुमने पहले परमेश्वर की आग्या न मानी, परंतु अभी उनके आग्या न मानने से तुम पर दया हुई, वैसे ही उन्होंने भी अब आग्या न मानी कि तुम पर जो दया होत क्योंकि परमेश्वर ने सब को आग्या न मानने के कारण बंद कर रखा ताकि वे सब पर दया करें। आहा, परमेश्वर का धन और बुद्धी और ज्ञान क्या ही गंभीर है, उसके विचार कैसे अथा और उसके मार्ग कैसे अगम है। प्रभु की बुद्धी को किसने जाना या उसका मंत्री कौन हुआ, या किसने पहले उसे कुछ दिया है, जिसका बदला उसे दिया जाए, क्योंकि उसकी ओर से और उसी के द्वारा और उसी के लिए सब कुछ है, उसकी महिमा युगानी युग होती रहे। आमीन। रोमियों के नाम पौलूस प्रेवित की पत्री बारवा अध्याए। इसलिए हे भाईयो, मैं तुमसे परमेश्वर की दिया स्मरण दिला कर बिंती करता हूँ, कि अपने शेरिरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है, और इस संसार के सद्रश्य न बनो, परंतो तुम्हारी बुद्धी के नए हो जाने से तुम्हारा चालचलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिध इच्छा अनुभव से मालुम करते रहो, क्योंकि मैं उस अनुग्रह के कारण जो मुझ को मिला है, तुम में से हर एक से कहता हूँ, कि जैसा समझना चाहिए, उस से बढ़कर कोई भी अपने आपको न समझे, पर जैसा परमेश्वर ने हर एक को परिमान के अनुसार बांट दिया है, वैसा ही सुबुद्धी के साथ अपने को समझे क्योंकि जैसे हमारी एक देह में बहुत से अंग हैं, और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं, वैसा ही हम जो बहुत हैं, मसीह में एक देह होकर आपस में एक दूसरे के अंग हैं, और जबकि उस अनुग्रह के अनुसार जो हमें दिया गया है, हमें भिन भिन बरदान मिले हैं तो जिसको भविशद्वानी का दान मिला हो, वह विश्वास के परिमान के अनुसार भविशद्वानी करे। यदि सेवा का दान मिला हो, तो सेवा में लगा रहे। यदि कोई सिखाने वाला हो, तो सिखाने में लगा रहे। जो उपदेशक हो, वह उपदेश देने में लगा रहे, दान देने वाला उदारता से दे, जो अगवाई करे वह उत्साह से करे, जो दिया करे वह हर्ष से करे, प्रेम निश्क पठो, बुराई से घ्रणा करो, भलाई में लगे रहो, भाईचारे के प्रेम से एक दूसरे पर मया रखो, परस पर आदर करने में एक दूसरे से ब क्लेश में स्थिर रहो, प्रार्थना में नित्य लगे रहो, पवित्र लोगों को, जो कुछ अवश्य हो, उसमें उनकी सहायता करो, पहुनाई करने में लगे रहो, अपने सताने वालों को आशिश दो, आशिश दो, श्राप न दो, आनन्द करने वालों के साथ आनन्द करो, और रोने वालों के साथ रो, आपस में एक सा मन रखो, अभिमानी न हो, परंतु दीनों के साथ संगती रखो, अपनी द्रश्टी में बुधिमान न हो, बुराई के बदले किसी से बुराई न करो, जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं, उनकी चिंता किया करो, जहां तक ह हो सके, तुम अपने भरसक सब मनुश्यों के साथ मेल मिलाप रखो, हे प्रियो, अपना पल्टा न लेना, परंतु क्रोध को अवसर दो, क्योंकि लिखा है, पल्टा लेना मेरा काम है, प्रभु कहता है, मैं ही बदला दूंगा, परंतु यदि तेरा बैरी भुका हो, तो उ से पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से, तु उसके सिर पर आग के अंगारों का धेर लगाएगा, बुराई से ना हारो, परंतु भलाई से बुराई को जीत लो, रोमियों के नाम, पौलुस प्रेवित की पत्री, तेर्वा अध्याय, हर एक व्यक्ति प्रधान अधिकारियों क के आधीन रहे, क्योंकि कोई अधिकार ऐसा नहीं, जो परमेश्वर की ओर से न हो, और जो अधिकार हैं, वे परमेश्वर के ठहराए हुए हैं, इस से जो कोई अधिकार का विरोध करता है, वे परमेश्वर की विधी का सामना करता है, और सामना करने वाले दंड पाएंगे क्योंकि हाकिम अच्छे काम के नहीं परंतु बुरे काम के लिए डर का कारण है। इसलिए आधीन रहना न केवल उस क्रोच से परंतु डर से अवश है बरन विवेक भी यही गवाही देता है। आधर करना चाहिए उसका आधर करो। आपस के प्रेम को छोड़ और किसी बात में किसी के कर्जदार न हो। क्योंकि जो दूसरे से प्रेम रखता है उसी ने विवस्था पूरी की है। क्योंकि यह है कि विविचार न करना, हत्या न करना, चोरी न करना, लालच न करना और इनको छोड़ और कोई भी आग्या हो। तो सबका सारांश इस बात में पाया जाता है कि अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख। प्रेम पडोसी की कुछ बुराई नहीं करता, इसलिए प्रेम रखना विवस्था को पूरा करना है। और समय को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब तुम्हारे लिए नीन से जाग उठने की घड़ी आप हुची है, क्योंकि जिस समय हमने विश्वास किया था, उस समय के विचार से अब हमारा उधार निकट है। रात बहुत बीट गई है और दिन निकलने पर है, इसलिए हम अंधकार के कामों को तज कर जोती के हतियार बांध लें, जैसा दिन को सोहता है, वैसा ही हम सीधी चाल चलें, ना की लीला क्रीडा और प्यक्कडपन, ना विभिचार और लुच्पन में, और ना जगड़े और डाह में, बरन प्रभु ईशु मसी को पहन लो, और शरीर के अभिलाशों को पूरा करने का उपाय न करो। वैसाग पात ही खाता है, और खाने वाला, ना खाने वाले को तुछ न जाने, और ना खाने वाला, खाने वाले पर दोश न लगाए, क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहन किया है, तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोश लगाता है, उसका स्थिर रहना या गिर जाना, उसके स्वामी ही से संबंध रखता है, बरन वह स्थिर ही कर दिया जाएगा, क्योंकि प्रभू उसे स्थिर रख सकता है। क्योंकि हम में से न तो कोई अपने लिए जीता है, और न कोई अपने लिए मरता है, क्योंकि यदि हम जीवित हैं, तो प्रभू के लिए जीवित हैं, और यदि मरते हैं, तो प्रभू के लिए मरते हैं, सो हम जीएं या मरें, हम प्रभू ही के हैं, क्योंकि मसीह इसी लिए मर और जीव ही उठा, कि वह मरे हुऊं और जीवतों दोनों का प्रभु हो, तु अपने भाई पर क्यों दोश लगाता है, या तु फिर क्यों अपने भाई को तुछ जानता है, हम सब के सब परमेश्वर के न्याय सिहासन के सामने खड़े होंगे, क्योंकि लिखा है कि प्रभु कहता है, मेरे जीवन की सौगंध, कि हर एक घुटना मेरे सामने टिकेगा, और हर एक जीब परमेश्वर को अंगिकार करेगा, सो हम मेंसे हर एक परमेश्वर को अपना अपना लेखा देगा, सो आगे को हम एक दूसरे पर दोश ना लगाएं, पर तुम यही ठान लो, कि कोई वस्तु अपने आप से अशुद्ध नहीं, परंतु जो उसको अशुद्ध समस्ता है, उसके लिए अशुद्ध है, यदि तेरा भाई तेरे भोजन के कारण उदास होता है, तो फिर तू प्रेम की रीती से नहीं चलता, जिसके लिए मसीह मरा, उसको तू अपने भोज के द्वारा नाश ना कर, अब तुम्हारी भलाई की निंदा न होने पाए, क्योंकि परमेश्वर का राज्य खाना पीना नहीं, परंतु धर्म और मिलाप और वह आनंद है, जो पवित्रात्मा से होता है, और जो कोई इस रीती से मसीह की सेवा करता है, वह परमेश्वर को भाता है, और मनुश्यों में ग्रहन योग्य ठहरता है, इसलिए हम उन बातनों का प्रयत्न करें, जिन से मेल मिलाप और एक दूसरे का सुधार हो, भोजन के लिए परमेश्वर का काम न बिगाड़, सब कुछ शुध तो है, परंतु उस मनुश्य के लिए बुरा है, जिसक उसके भोजन करने से ठोकर लगती है, भला तो यह है, कि तुना मांस खाए, और ना दाखरस पिये, ना और कुछ ऐसा करे, जिससे तेरा भाई ठोकर खाए, तेरा जो विश्वास हो, उससे परमेश्वर के सामने, अपने ही मन में रख, धन्य है वह, जो उस बात में, जिसे वह ठीक समझता है, अपने आपको दोशी नहीं ठहराता, परंतु जो संदेह करके खाता है, वह दंड के योग्य ठहर चुका, क्योंकि वह निश्चे धारना से नहीं खाता, और जो कुछ विश्वास से नहीं, वह पाप है, रोमियों के नाम, पौलुस प्रेवित की पत्री पंद्रवां अध्याये ये पावित्र शास्ति की शांती के द्वारा आशा रखें, और धीरज और शांती का दाता परमेश्वर, तुम्हें यह बर्दान दे, कि मसी ईश्यु की अनुसार आपस में एक मन रहो, ताकि तुम एक मन और एक मुह होकर, हमारे प्रबु ईश्यु मसी के पिता के लिए तुम्हें ग्रहन किया है वैसे ही तुम भी एक दूसरे को ग्रहन करो। मैं कहता हूँ कि जो प्रतिग्याएं बाप दादों को दी गई थी उन्हें द्रहण करने के लिए मसी परमेश्वर की सच्चाई का प्रमार देने के लिए खतना किये हुए लोगों का सेवक बन और अन्य जाती भी दया के कारण परमेश्वर की बढाई करें जैसा लिखा है कि इसलिए मैं जाती-जाती में तेरा धन्यवाद करूंगा और तेरे नाम के भजन गाऊंगा। फिर कहा है हे जाती-जाती के सब लोगो उसकी प्रजा के साथ आनंद करो और फिर हे जाती-जा प्रभू की स्तुति करो और हे राज्य राज्य के सब लोगो उसे सराहो। और फिर यशाया कहता है कि यश्य की एक जड़ प्रगट होगी और अन्य जातियों का हाकिम होने के लिए एक उठेगा। उस पर अन्य जातियां आशा रखेंगी। सो परमेश्वर जो आशा का दाता है तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांती से परिपूर्ण करे कि पवित्रात्मा की सामर्थ से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए। हे मेरे भाईयो, मैं आप भी तुम्हारे विश्य में निश्चे जानता हूँ कि तुम भी आप ही भलाई से भरे और इश्वरी ग्यान से भरपूर हो और एक दूसरे को चिता सकते हो। तो भी मैंने कहीं कहीं याद दिलाने के लिए तुम्हें जो बहुत हियाव करके लिखा, यह उस अनुग्रह के कारण हुआ जो परमेश्वर ने मुझे दिया है, कि मैं अन्यजातियों के लिए मसही ईश्व का सेवा खोकर परमेश्वर के सुसमचार की सेवा याजक की करूं, जिस से अन्यजातियों का मानों चढ़ाया जाना पवित्रात्म से पवित्र बन कर ग्रहन किया जाए। सामर्थ से मेरे ही द्वारा किये, यहां तक कि मैंने एरुश्लेम से लेकर चारों और इल्लू रिकुम तक मसही के सुसमचार का पूरा पूरा प्रचार किया, पर मेरे मन की उमंग यह है कि जहां जहां मसही का नाम नहीं लिया गया, वहीं सुसमचार सुनाओं, ऐसा ना हो क कि दूसरे की नेव पर घर बनाओं, परंतु जैसा लिखा है, वैसा ही हो, कि जिन्हें उसका सुसमचार नहीं पहुचा, वे ही देखेंगे, और जिन्होंने नहीं सुना, वे ही समझेंगे, इसलिए मैं तुम्हारे पास आने से बार बार रुका रहा, परंतु अब मुझे इन आशा है कि उस यात्रा में तुम से भेट करूं, और जब तुम्हारी संगती से मेरा जी कुछ भर जाए, तो तुम मुझे कुछ दूर आगे पहुचा दो, परंतु अभी तो पवित्र लोगों की सेवा करने के लिए यरुशलेम को जाता हूं, क्योंकि मकिदुनिया और यह अच्छा लगा कि यरुशलेम के पवित्र लोगों के कंगालों के लिए कुछ चंदा करें, अच्छा तो लगा, परंतु वे उनके करजदार भी हैं, क्योंकि यदि अन्य जाती उनकी आत्मिक बातों में भागी हुए, तो उन्हें भी उचित है कि शरिरिक बातों में उ मैं तुम्हारे पास आऊंगा, तो मसी की पूरी आशिश के साथ आऊंगा, और हे भाईयो, मैं यिश्य मसी का जो हमारा प्रभु है, और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरण दिला कर तुम से बिंती करता हूं, कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लौलीन रहो, कि मैं यहूदिया के अविश्वासियों से बचा रहूं, और मेरी वह सेवा, जो यरुश्लेम के लिए है, पवित्र लोगों को भाए, और मैं परमेश्वर की इच्छा से तुम्हारे पास आनंद के साथ आतर, तुम्हारे साथ विश्राम पाऊं, शां तुम से फीबे की, जो हमारी बहिन और किंख्रिया की कलिस्या की सेविका है, बिंती करता हूं, कि तुम जैसा की पवित्र लोगों को चाहिए, उसे प्रभू में ग्रहन करो, और जिस किसी बात में उसको तुम से प्रयोजन हो, उसकी सहायता करो, क्योंकि वह भी बहुतों क बरन मेरी भी उपकारणी हुई है, फ्रिस्का और अक्विल्ला को, जो इशु में मेरे सहकर्मी हैं, नमस्कार, उन्होंने मेरे प्राण के लिए अपना ही सिर दे रखा था, और केवल मैं ही नहीं, बरन अन्य जातियों की सारी कलिस्याएं भी उनका धन्यवात करती हैं, और उस कलिस्या को भी नमस्कार, जो उनके घर में हैं, मेरे प्रिये इपैनितुस को, जो मसी के लिए आसिया का पहला फल है, नमस्कार, मरियम को जिसने तुमारे लिए बहुत परिश्रम किया, नमस्कार, अंद्रुनिकुस और युनियास को, जो मेरे कुटुम्भी हैं, और मे जो प्रभु में मेरा प्रिये है नमस्कार। उर्बानुस को जो मसी में हमारा सहकर्मी है और मेरे प्रिये इस्तखुस को नमस्कार। अपिलेश को जो मसी में खरा निकला नमस्कार। अरिस्तु बुलुस के घराने को नमस्कार। मेरे कुटुम्बी हेरोदियोन को नरकिस्स के घराने के जो लोग प्रभू में हैं उनको नमसकार। त्रुफैना और त्रुफोसा को जो प्रभू में परिश्रम करती हैं नमसकार। प्रिया पिर्सिस को जिसने प्रभू में बहुत परिश्रम किया नमस्कार। रूफुस को जो प्रभू में चुना हुआ है और उसकी माता जो मेरी भी है दोनों को नमस्कार। असुकृतुस और फिलगोन और हिमस और पत्रुबास और हिमांस और उनके साथ के भाईयों को नमस्कार। फिलुलुगुस और यूलिया और नेरियुस और उसकी बहन और उलुमपास और उनके साथ के सब पवित्र लोगों को नमस्कार। आपस में पवित्र चुम्बन से नम अब हे भाईयो, मैं तुमसे बिंती करता हूँ कि जो लोग उस शिक्षा के विपरीत जो तुमने पाई है, फूट पढ़ने और ठोकर खाने के कारण होते हैं, उन्हें ताल लिया करो और उनसे दूर रहो, क्योंकि ऐसे लोग हमारे प्रभु मसीह की नहीं, परंतु अपने प पहल गई है, इसलिए मैं तुम्हारे विशे में आनंद करता हूँ, परंतु मैं यह चाहता हूँ, कि तुम भलाई के लिए बुद्धिमान, परंतु बुराई के लिए भोले बने रहो, शांती का परमेश्वर, शैतान को तुम्हारे पाउं से शीघ्र कुचलवा देगा, ह सोसी पत्रुस मेरे कुटुंबियों का, तुमको नमस्कार, मुझ पत्री के लिखने वाले तिर्तियुस का प्रभु में तुमको नमस्कार, गयुस का, जो मेरी और कलिस्या का पहुनाई करने वाला है, उसका तुम्हें नमस्कार, इरास्तुस जो नगर का भंडारी है, और भाई क्वार्तुस का तुमको नमस्कार। अब जो तुमको मेरे सुसमचार अर्थात ईश्यु मसीह के विशय के प्रचार के अनुसार स्थिर कर सकता है। अमान परमेश्वर की इश्यु मसीह के द्वारा युगान युग महिमा होती रहे। आमीन।